नमस्कार, आप देख रहे हैं टैलेंटेड इंडिया और मैं हूं राहुल तिवारी। शुक्रवार की सुबह शुरुआत एक सकारात्मक खबर से। Jammu Kashmir में अनुच्छेद 370 के हटने के बाद से कई तरह के कयास लगाए जा रहे हैं और कई तरह की बातें निकलकर सामने आ रही है। इन बातों में सच्चाई कितनी है और इन बातों का Jammu Kashmir में क्या असर हो रहा है, ये किसी को नहीं पता। पर कुछ लोगों का कहना है कि घाटी में धारा 370 बंदूक की नोक पर हटाई गई, वहां के लोग दहशत में हैं और धारा 144 के तहत जितने प्रतिबंध उन पर लगाए गए हैं, वहां के आम नागरिक का वहां की फ़ज़ा में सांस लेना भी दुश्वार हो गया है। ऐसे में हम सब क्या चाहते हैं, हमारी चाहत क्या है? हम चाहते हैं एक शांतिपूर्ण मुल्क, एक अमन पसंद माहौल और साथ ही साथ एक विकास पसंद देश। क्या वाकई घाटी भी इन तमाम सारे उसूलों से और इन तमाम सारी संभावनाओं से एक बार फिर गुलजार हो सकेगी? इस बात की संभावनाएं एक तस्वीर ने बढ़ा दी है। एक तस्वीर इन दिनों सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हो रही है, जिसमें सीआरपीएफ की एक महिला जवान कश्मीर घाटी के ही एक बच्चे से हाथ मिलाती हुई नजर आ रही है। दूरदर्शन और प्रसार भारती ने अपने ट्विटर हैंडल से इस फोटो को शेयर किया है और साथ ही साथ लिखा है और साथ ही साथ लिखा है कि यह विश्वास और मुस्कुराहट का अटूट संगम है। इसके बाद लगातार इस तस्वीर को लोग शेयर कर रहे हैं और इसकी तारीफ भी कर रहे हैं। इससे दो दिन पहले राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार ajit doval भी कश्मीर में वहां के स्थानीय नागरिकों से मिलने पहुंचे थे। इस दौरान ajit doval का भी एक वीडियो वायरल हुआ था, जिसमें वे वहां के लोगों के साथ खाना खाते हुए नजर आ रहे थे और इसके बाद से ही ये संभावनाएं भी जताने जाने लगी थी कि कश्मीर में धारा 370 के हटने के बाद अब सरकार ने शांतिपूर्ण माहौल बनाने की कवायदें शुरू कर दी है। आज शुक्रवार है और कश्मीर घाटी में भी जुमे की नमाज पढ़ी जानी है। सरकार ने इसके लिए तमाम सारे माकूल इंतजाम किए हैं और साथ ही साथ लोगों से अपील भी की है कि वे शांति बनाए रखें। उम्मीद यही की जा रही है कि शुक्रवार का दिन यदि कश्मीर घाटी में शांतिपूर्ण तरीके से निकल जाता है तो आने वाली 12 तारीख को जो ईद उल ज़ुहा का त्यौहार है, उसे भी सरकार इसी तरह से अपनी प्रशासनिक व्यवस्थाओं के तहत निपटाने की कोशिश करेगी। ईद का त्यौहार सभी अमन और शांति के साथ मनाएं और उसके बाद फिर सरकार अपनी आने वाली रणनीति को स्पष्ट करेगी। कल राष्ट्र के नाम संबोधन में प्रधानमंत्री narendra modi ने भी कहा था कि कश्मीर घाटी में किसी भी तरह की असुविधाएं लोगों को नहीं होने दी जाएगी। उन्होंने कहा था कि यदि कश्मीर घाटी का विकास होगा तो सभी लोगों का उसमें हित है। और इसके बाद ही ये भी जाना जाने लगा है, ये भी माना जाने लगा है कि सरकार कश्मीर के लोगों के लिए तमाम सारे समुचित कदम उठाएगी और आने वाले दिनों में इसके परिणाम भी स्पष्ट रूप से देखने को मिलेंगे।
अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें।